दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूँ Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपके लिए छह छह तरोताजा खबरें लेकर आते हैं। उसी क्रम में आज हम चर्चा करेंगे कि अमेरिकन सैन्य अधिकारी ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट भविष्यवाणी करी है। तो Adani के शेयर्स की जो पिटाई है वो अब राजनीति का विषय बन गई है। तो कश्मीर में भारत जो एक ब्रिज बना रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रोजेक्ट है, लेकिन पश्चिमी देशों की जो मीडिया है उसको भैया वो भी पसंद नहीं आ रहा है। साथ में Aviation गैस का export भारत करने लगा है, तो समुद्री जहाजों के इंजन अब भारत में बनने लगे हैं। हर घटनाक्रम आपसे जुड़ा हुआ है, प्रभावित करने वाला है, मजा आएगा पक्के से, इसलिए वीडियो निश्चिंत होकर देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों अमेरिका के एक सैन्य अधिकारी को बोले कुपच हो गई, बोले क्या पेट में बोले गुड़गुड़ हो रही, तो क्या तुमने हाजमोला नहीं खाया? बोले यार हाजमोला नहीं यार, मजा नहीं आ रहा। बोले दुनिया में, बोले क्या दिक्कत क्या है? बोले यार हमारे पेट से आइडिया निकला है कि चीन जो है हमला करने वाला है Taiwan में अगले दो सालों में। अच्छा ऐसी बात है, तो आपके जो रक्षा मंत्री हैं वो तो कुछ और ही कह रहे थे, वो तो कह रहे थे कि हमें लगता ही नहीं है कि चीन हमला कर सकता है। पॉइंट दोस्तों यह है कि 2024 में होने वाले हैं अमेरिका और Taiwan में चुनाव, उसके बाद 25 में हो सकता है युद्ध। अरे हम कह रहे हैं आप युद्ध की तारीखें क्यों ढूंढ रहे हैं भाई साहब? युद्ध की भविष्यवाणी करना उल्लुओं का काम है। बेहतर तो तब होगा भाई साहब जब आपकी तैयारियां इतनी पुख्ता हों कि ये युद्ध कभी हो ही ना। और दोस्तों हमने तो चर्चा करी है कि भैया जी अमेरिकी सैन्य अधिकारी बोल रहे हैं कि एक दो साल में युद्ध होने वाला है। अगर ऐसी बात है तो आपके अमेरिकी निवेशक चीन में पैसा क्यों डाल रहे हैं? भारत से पैसा निकाल के चीन ले जा रहे हैं। बेवकूफ हो भैया क्या तुम लोग? मतलब जो है चीन को पैसा क्यों दे रहे हो? तुम्हारा निवेश रातों रात जीरो हो जाएगा अगर युद्ध हुआ तो। पॉइंट यह है कि बाइडेन बब्बा के शासनकाल में American defence ministry, finance ministry, share market सब अलग-अलग दिशाओं में भाग रहे हैं। किसी को भैया किसी से लेना देना नहीं है। इसलिए ये हो रहा है कि भैया अमेरिकन सैन्य अधिकारियों को चाइनीज दस्त छूट रहे हैं तो अमेरिकी जो है चीन में पैसा भी डाल रहे हैं साथ में। इसी बीच दोस्तों हमने तो पहले चर्चा करी थी कि ये जो Adani के शेयर्स की पिटाई हो रही है इसका शेयर मार्केट से कोई लेना देना नहीं है, ये राजनीतिक लड़ाई है। Adani तो प्यादा है, असली निशाना Modi जी पर है। और Adani ने जो क्विंट और एनडीटीवी को खरीदा उसका बदला ले रही है पश्चिमी देशों की लेफ्ट लिबरल मीडिया। इसलिए सभी कुत्तों ने मिलके अटैक किया है Adani के शेयर पर, शेयर टूट रहा है। तो दोस्तों यहाँ Adani का कहना है कि साहब हम तो अपने एफपीओ में परिवर्तन कर नहीं रहे, और हम तो कह रहे हैं भैया जी करिएगा भी मत, करेंगे तो आप जो है एफपीओ को तो बचा लेंगे, लेकिन भैया आपकी इज्जत धूमिल हो जाएगी। आपको यहाँ वहां दाएं बाएं नहीं देखना, आप तो भैया सीधे चले जाओ 1980 के दशक में। धीरूभाई अंबानी का स्टॉक रिलायंस भी शॉर्टर्स ने शॉर्ट किया था। धीरूभाई अंबानी ने तब अपने दोस्तों के साथ मिलकर रिलायंस का शेयर खरीदा था शॉर्टर्स ट्रैप हो गए थे, तब भी शॉर्ट स्क्वीज हुआ था। यदि उसी प्रकार का शॉर्ट स्क्वीज इस बार होगा तभी ये जो पश्चिमी देशों की मीडिया है, Congress है, उसकी अकल ठिकाने लगेगी। जब तक आदमी का पैसा नहीं लुटेगा तब तक तो भैया वो ज्ञान देता रहेगा। रही बात Congress की, तो वो कह रहे हैं कि साहब LIC ने, एसबीआई ने क्यों निवेश किया, तो क्या पहला बार निवेश कर रहे हैं वो? अरे इनके शासनकाल में भी निवेश कर रखा था एसबीआई और LIC ने Adani में। पॉइंट यह है कि भैया तुम्हें जो लड़ाई तुम लड़ रहे हो खुले में आओ ना। ऐसे भैया हाइडनबर्ग रिसर्च के कंधे पे रख के आप बंदूक चला रहे हो, ये वीरता की नहीं गुरु, ये कायरता की निशानी है। इसी बीच दोस्तों देख लीजिए, ये फॉरेन पॉलिसी मैगजीन, याद होगा आपको बालाकोट स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान के साथ हवाई युद्ध हुआ था जिसमें एफ सिक्सटीन मार गिराया गया था। तब इसी फॉरेन पॉलिसी मैगजीन ने अमेरिका के हवाले से रिपोर्ट छापी थी कि अमेरिका ने काउंटिंग कर ली है, भारत ने कोई एफ सिक्सटीन नहीं मार गिराया है। पॉइंट यह है कि ये जो फॉरेन पॉलिसी मैगजीन है ये पहले से ही अमेरिका और पाकिस्तानी सेना की गोद में बैठी हुई है। तो अब क्या कर रहे हैं ये कि साहब कश्मीर में ये जो ब्रिज बनाया है, दुनिया का सबसे ऊंचा ब्रिज, ये पर्यावरण को नुकसान पहुंचाएगा, इकोलॉजिकल डैमेज हो जाएगा। इस ब्रिज के बनने से सेना को होने वाला खर्चा कम हो जाएगा, सेना का जो है कश्मीर के ऊपर कंट्रोल मजबूत हो जाएगा। मतलब एक ऐसा ब्रिज जो कि कश्मीर का कायाकल्प कर देगा, आर्थिक दृष्टिकोण से कश्मीर दुनिया को पीछे छोड़ दे, यह सुनिश्चित करेगा यह ब्रिज। तो भैया इसी ब्रिज का विरोध कर रही है फॉरेन पॉलिसी। और अब देखिए दोस्तों, जैसे जैसे इस ब्रिज का फीता कटने की डेट पास में आएगी, दुनिया भर में इसका विरोध होगा। दुनिया के हर देश ने ऊंचे से ऊंचे ब्रिज बना लिए, जब हमारा नंबर आ रहा है तो इनको ये घटनाक्रम फूटी आंख नहीं सुहा रहा है। इसी बीच दोस्तों Aviation गैस, इसका इस्तेमाल किया जाता है हवाई जहाजों में और ड्रोन्स में। ये हम इंपोर्ट करते थे यूरोप से, बहुत कमाई होती थी यूरोप की, तो अब भैया बंद कर दी है। बोले कैसे? बोले Aviation गैस भारत में ही बनने लगी है। ना सिर्फ हम अपनी जरूरत पूरी कर रहे हैं बल्कि अब export भी कर रहे हैं। यूरोप के मुंह से निवाला छीन लिया है। तो अब आप सोचिए, तो क्या ये यूरोप उसी मुंह से मोदी जी की तारीफ करेगा? ये तो भैया कोसेंगे मोदी जी को, क्योंकि मोदी जी ने इनके पेट पे सरेआम लात मार दी है। इसी बीच दोस्तों जब चीन अपनी तरफ जब भी कोई model विलेज बनाता था तो हमारी मीडिया में हुड़दंग मच जाता था, लेकिन अब भारतीय सेना कह रही है कि एक दो नहीं एक सौ तीस model villages बना रहे हैं, जिनमें जो सुविधाएं होंगी वो ऐसी होंगी कि शहरों को मात देंगे ये हमारे सीमावर्ती गांव। अगर हमने वर्ल्ड क्लास सुविधाएं अपने सीमावर्ती गांवों में मुहैया करवाई तो भैया उन गांवों के रहने वाले लोग क्यों जो है शहरों में धक्का खाने के लिए आएंगे। और ये लोग जो सीमा पर रहते हैं ये सेना के हाथ मजबूत करते हैं। इसलिए भारतीय सेना ये जो काम कर रही है बहुत बढ़िया है, लेकिन स्वाभाविक है क्योंकि ये अच्छा काम हो रहा है इसलिए पर्यावरणवादी इसका भी विरोध करेंगे। ये पर्यावरणवादी भैया भारत की प्रगति की राह में सबसे बड़ी बाधा है भाई साहब। इनका जो है बस चीन में नहीं चलता, अमेरिका में नहीं चलता, बस भारत में ही आके बकवास करते हैं ये। इसी बीच दोस्तों आप देख लीजिए जितने भी जंगी जहाज बनते हैं, गश्त लगाने वाले जहाज बनते हैं, वो बनाती GRSE है, गार्डन रीच शिप बिल्डर्स। लेकिन भैया जहाज के जो इंजन होते हैं, बिना इंजन के कौन सा जहाज चलेगा भाई साहब, तो वो इंजन विदेश से आता है, Rolls Royce जर्मनी सप्लाई करती है। तो भैया आप काम हो गया है बंद इंपोर्ट का। क्यों? बोले GRSE ने जो है लाइसेंस प्राप्त कर लिया है Rolls Royce जर्मनी से, अब भारत में ही बनेंगे जहाजों के इंजन। दोस्तों ध्यान दीजिए, भारत की जो स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्रीज हैं उनके पास टेक्नोलॉजी है भैया ये इंजन बनाने की, सब 18-19 का फर्क है। वो जो राज है ये Rolls Royce जर्मनी बताती नहीं थी। पॉइंट यह है कि जहां टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस पेपर पर मिल गए कि भैया इतनी लंबाई इतनी चौड़ाई का ये कंपोनेंट बनना है, भारतीय कंपनियां भैया देखते देखते घंटों का काम मिनटों में करके कंपोनेंट बना देंगी। Rolls Royce जर्मनी के इंजन भारत में बनेंगे और दुनिया में बिकेंगे। इसलिए भाई साहब ये जो काम हुआ है बहुत शानदार काम हुआ है। रही बात दोस्तों, लगातार खबरें आ रही हैं नौकरियां जाने की। कल फिर सोमवार है, सोमवार में आप जैसे ही टाई लगाएंगे तो जान गले में आ जाएगी कि भैया आपका पास चलेगा या नहीं, ऑफिस में घुसने दिया जाएगा या नहीं। प्राइवेट कंपनियों के जो एम्प्लॉइज हैं उनको तो भैया दिन में तारे दिख रहे हैं। तो भैया जी हमारा आपसे निवेदन है कि भैया जी नौकरी के अलावा एक दो अन्य आय के सोर्स पैदा कीजिए। शेयर मार्केट में करना है कि नहीं करना है वो आपका डिसीजन है, but you must have multiple sources of income. और यदि आपको शेयर मार्केट में एक सोर्स का इनकम खड़ा करना है तो आप विचार कीजिए आत्मनिर्भर इन्वेस्टर, आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शंस कोर्स पे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय श्री राम।